हात्रस में बालिका के साथ दुराचार की घटना का समाचार पूजा वर्मा से हातरस में बालिका के साथ दुराचार की घटना को लेकर प्रारंभिक मेडिकल रिपोर्ट दिल्ली सफदर जंग हॉस्पिटल की पोस्ट मॉर्टम रिपोर्ट हो अत्वा विधी विज्यान प्योग साला में हुए गहन परिक्षन की रिपोर्ट तीनों में बालिका के साथ प्रित्यू का कारण गले में चोट लगने से होने वाला ट्रामा है यही नहीं विधी विज्यान प्रेयोग साला की रिपोर्ट भी प्राप्त हो गई है इस रिपोर्ट में या इस पस्ट रूप से बताए गया है कि जो सैंपल एकत्रित किये गए थे उसमें दुसक्रम की प उन्होंने बताए कि ऐसे लोग की पहचान की जाएगी जो प्रदेश में समाजिक सत्भाव को बिगारने और जाती हिंसा फैलाना चाहते थे। जवाब दे अधिकारियों के कहने के बावजूद अपने तरीके से चीजों को मीडिया में गलत तत्यों के आधार पर मोर ना चाहते थे। law and order ने कहा है कि मौहौल बिगारने की कोशिश करने वालों की पड़ताल जारी है। मुख्यमंद्री योगी आधितिनात ने हातरस मामले की तह तक तहकीकात करने के निर्देश दिये हैं। मुख्यमंद्री ने कहा है कि इस घटना के अपराधियों को ऐसा दंड मिले जो आने वाले समय में नजीर बने। Crime in India के ताजा आकड़ों का हवाला देते हुए ADG Law and Order ने कहा है कि महिला संबंदी अपराध में जो कन्विक्शन की दर है इस मामले में उत्तर प्रदेश 2018 में भी प्रथामस्तान पर था और इस वर्ष भी है।